Asslam o alikum and welcome in study corner. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं most important question of exam, जिसे हम डिटेल आंसर में देखेंगे कि किस तरीके से उस आंसर को हम एग्ज़ाम में लिख सकते हैं, किस वे से हम लिख सकते हैं। आज की वीडियो में हम इस ये जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel, press the bell icon button ताकि इस तरह की जो भी वीडियो है वो आप तक पहुँच जाए। तो आज का जो ये क्वेश्चन है आ, वो PIRANI story से जो है वो रिलेटेड है। क्वेश्चन है critically evaluate the dehumanization of with human beings with reference of PIRANI by Jamal Abro. अब जो uh, ये स्टोरी है PIRANI, वो जमाल अबरो ने लिखी है। जमाल अबरो जो है वो इसका राइटर है, तो ये उसने लिखी है। अब यहाँ पर क्वेश्चन अराइज होता है कि critically evaluate the dehumanization of human being with reference to PIRANI. अब PIRANI का हमने जो है आ, किस किस तरीके से जो है आ, वो इंसान की dehumanization होती है, उसका जो है हमने रेफरेंस देना है PIRANI के साथ। अब ये जो क्वेश्चन है ये आ, बहुत बार जो है रिपीटेड हुआ है एग्ज़ाम्स के अंदर, जो बी ए एम ए वालों के लिए बहुत ज़्यादा जो है बैचलर वालों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि स्टेप बाय स्टेप हमने किस तरीके से इसको जो है वो हमने लिखना है एग्ज़ाम्स में। तो आइए हम शुरू करते हैं इसके आंसर के साथ। सबसे पहले हमने क्या करना है एग्ज़ाम में कि सबसे पहले हमने जो है वो PIRANI का इंट्रोडक्शन देना है। ठीक है, आपने ये नहीं करना कि उसमें लिखा है कि dehumanization लिखनी है ह्यूमन बीइंग की PIRANI के रेफरेंस के साथ सिर्फ, तो सिर्फ आपने जो है शुरुआत ही आपने रेफरेंस के साथ करनी है, ऐसा नहीं करना आपने। ठीक है, सबसे पहले जो आपने करना है वो क्या है, PIRANI story को अच्छे से आपने पढ़ लेना है। उसके बाद आपने PIRANI story को इंट्रोड्यूस करवाना है। ठीक है, इंट्रोडक्शन आपने PIRANI story का करवाना है डिटेल में। उसके बाद आपने उसकी बॉडी की तरफ आना है। बॉडी की तरफ आते हुए आपने क्या करना है कि PIRANI story को जो है अब आपने डिटेल में उसको बताना है कि PIRANI story में कौन कौन से जो इंसिडेंट है वो हुए हैं। ठीक है, वो आपने इसके अंदर आपने जो है करना है। थर्ड नंबर पे आपने क्या करना है कि इसके अंदर आपने रेफरेंस देने हैं, ऐसे रेफरेंस जो PIRANI से जो हैं वो रिलेटेड हों। ठीक है, आपने इस तरीके से रेफरेंस देने हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देख लें, रेफरेंस की बात करते हैं तो रेफरेंस आपने इस तरीके से देने हैं कि किस तरीके से इंसान की dehumanization हो रही है, किस तरीके से आपने आजकल के केसेस देखे हैं ना, आप टीवी देखते हैं, न्यूज़ देखते हैं, आप उसमें देख सकते हैं कि आजकल किस तरीके से मोस्टली गर्ल्स के साथ जो है वो किस तरीके का जो है आ, आ, सलूक होता है। ठीक है, आपने जो है इनके रेफरेंस आपने देने। ठीक है, आपने क्या करना है, आपने करंट केसेस के ऊपर देखना है। आपने जो है PIRANI की जो स्टोरी, जिस तरह आप PIRANI में क्या बताया गया है कि PIRANI में पैसों के लिए, क्योंकि उस एक बाप जो था वो बहुत मजबूर था तो मजबूरी में आकर उसने पैसों के लिए जो है अपनी बेटी को जो है वो सेल किया। ठीक है तो ये इस स्टोरी में कहा गया है। तो आपने इस तरीके के जो केसेस हैं, आपने उसको फाइंड आउट करना है। ये नहीं कि आपने अपने तरीके से वो लिखने हैं, अपने आइडिया से लिखना है, नो। आपने क्या करना है कि उसे आपने सर्च करना है, आपने देखना है कि ये कब हुआ है, किसके साथ हुआ है, किस ईयर में हुआ है और कौन सी जगह पर हुआ है। आपने जो है उसका रेफरेंस देना है। आपने जो है रेफरेंस का जो केसेस हैं वो PIRANI से ही रिलेटेड होने चाहिए। ठीक है, लिखा है write the reference of cases similar to the PIRANI story. आपने PIRANI से स्टोरी जो रिलेटेड होंगे आपने वही रेफरेंस लिखने हैं। Write the unfairness in Pakistan with human. Pakistan के अंदर कौन कौन सी अनफेयरनेस हो रही है ह्यूमन बीइंग के साथ, इंसानों के साथ कौन कौन सी अनफेयरनेस हो रही है, आपने वो लिखना है। लास्ट में आपने कंक्लूजन लिखना है। कंक्लूजन में आपने क्या लिखना है, आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू लिखना है PIRANI से रिगार्डिंग। आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू के बाद आपने अपना जो है वो कंक्लूजन देना है कि आपने इसके अंदर अपना सॉल्यूशन बताना है कि आप क्या आप समझते हैं, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कि आप किस तरीके से जो है आप इसको PIRANI की जो स्टोरी है, जिस तरह dehumanization हो रही है, आप किस तरीके से आप जो है इसे रोक सकते हैं, क्या क्या करना चाहिए इसे रोकने के लिए। तो आपने जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू से इसका कंक्लूजन लिखना है। यहाँ पर एक बात मैं कहते चलूँ कि जब आपने लिखना है, फॉर एग्जांपल आपको पता है कि कौन-कौन से यहाँ पर जो है करंट केसेस आ रहे हैं PIRANI से रिगार्डिंग। आपको पता है कि यहाँ पर काफ़ी जो है विलेजेस में ऐसे लोग हैं जो कि छोटी सी उम्र में लड़की की शादी जो है वो बड़े से बड़े आदमी से करवा देते हैं just for sake of money. ठीक है, सिर्फ पैसों के खातिर जो है वो अपनी बेटी की शादी जो है वो किसी जो है बड़े बूढ़े आदमी से करवा देते हैं। कहीं कहीं आप देखते हैं कि किसी भी बच्ची को जो है वो किसी जो है आदमी के साथ जो है शादी करवा देते हैं। कहीं आपने देखा है कि बच्चियों को पैदा होते ही जो है वहाँ पर क्या करते हैं, दफनाया जाता है। ये आज तक रिवाज चल रहा है। ठीक है कि बच्चों को क्या करते हैं, दफना दिया जाता है, खासकर मोस्टली गर्ल्स को। यहाँ पर गर्ल्स की बात की जा रही है क्योंकि PIRANI जो है वो लड़की की स्टोरी, इसलिए हम यहाँ पर लड़की को जो है वो यहाँ पर हम लोग जो है करेंगे, पॉइंट करेंगे। तो यहाँ पर ये एक बात होगी। अगर आप दूसरा रेफरेंस देना चाहते हैं तो आप ये भी बता सकते हैं कि किस तरीके से गर्ल्स के साथ जो है वो अनफेयरनेस होती है। मैं मोस्टली हर किसी के घर की बात नहीं करी, लेकिन ऐसे कुछ घर, ऐसे कुछ जहालत वाले घर अभी भी मौजूद हैं जिनमें ये चीज़ें होती हैं कि लड़की के साथ अनफेयरनेस होती है, छोटी उम्र में उसकी शादी कर दी जाती है और अगर वो ऐसा कोई काम करे, अगर वो कोई बात ना माने तो है उसे क्या करते हैं कि उसे मार दिया जाता है, उसकी पढ़ाई पर जो है वो इशू होता है। तो ऐसी कहीं जो हैं वो हमने केसेस हमने अपनी आँखों से देखे हैं। तो आप उन केसेस को जो रियलिटी बेस्ड जो हैं केसेस हैं, आपने उसको क्या करना है कि उनको जो है आपने एज अ रेफरेंस जो है आपने इस PIRANI story में जो है वो ऐड करना है, तभी आपका जाके जो ये आंसर है वो आपका सही से लिखा और माना जाएगा। तो आज की वीडियो में आई होप आपको समझ आ गया होगा। मैंने शॉर्टली जो है आपको बस इसका इंट्रोडक्शन दिया है कि आपने किस तरीके से इस जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करना है, क्योंकि मुझे बहुत जनों ने कहा था कि ये ऐसी वीडियो आप बनाएं, तो मैंने इसके ऊपर आज वीडियो बनाई है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं, अ, इस तरीके का कोई एग्जाम्पल जो है लिख कर आपके सामने लेकर आऊँ तो आप मुझे कमेंट में बता दें, तो मैं आपको जो है इस तरीके का कोई भी एग्जाम्पल जो है मैं लिख कर आपके सामने जो है वो दिखाऊँगी। तो आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।